जब मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की BSc की परीक्षा के लिए रिक्शा से जा रहा था तो एक सूनसान जगह रिक्शा पंचर हो गया। पास में एक बंगले के बाहर एक मियां साहब खड़े देख रहे थे। जब मैंने दीवार पर उनके नाम के आगे बिलग्रामी लिखा देखा तो मैंने उनसे आग्रह किया कि मैं भी बिलग्राम से हूँ, क्या आप मुझे अपनी गाड़ी से विश्वविद्यालय भिजवा सकते हैं। उन्होंने थोड़ी पूछताछ के बाद मुझे अपनी कार से विश्वविद्यालय भिजवाया। बिलग्रामी शब्द में बिना किसी जात पात व धार्मिक भेदभाव के जो अपनापन महसूस किया उस पर गर्व हुआ। एक प्रश्न ख्याल में आया कि लोग नाम के आगे बिलग्रामी क्यों लिखते हैं। बस यहीं से मैंने जानने की कोशिश शुरू कर दी कि बिलग्रामी लिखने के पीछे क्या कारण है। गांवों व शहरों का निर्माण केवल जगह से नहीं होता बल्कि रहने वाले लोगों के कर्मकृत्य व संरक्षित धरोहर उसे महान बनाते हैं। इन सब के ऊपर जब इल्म उस जमीन की धरोहर हो उसे जन्मों तक याद किया जाता रहता है। बिलग्राम एक ऐसी ही जगह है जहां के इल्मी नाम के आगे बिलग्रामी लिखने में गर्व महसूस करते हैं। सादात ए बिलग्राम सैयद हुसैनी मुस्लिम समुदाय जो 1217 से 18 में इराक के वासित शहर से इल्तुतमिश के साथ यहां आकर बस गया था। इस परिवार से अरबी, पर्शियन व उर्दू व संस्कृत के प्रकांड विद्वान पैदा हुए। गर्व से इस समुदाय के लोग अपने नाम के आगे बिलग्रामी लगाते हैं। इन्हीं में से कई भारत, पाकिस्तान व पश्चिमी दुनिया में चारों ओर जाकर बस गए। बिलग्राम की आबादी में 50% हिंदू व 50% मुस्लिम है। इस सरजमीन की खूबी है कि इसने अरबी, फारसी, उर्दू व हिंदी के प्रकांड विद्वान पैदा किए, जिनमें हिंदी के कवि रसलीन व अन्य प्रमुख है। इनका जिक्र हम अगली पोस्ट में करेंगे। मुगल काल में जब भी भाषा की कोई समस्या आती बिलग्रामी दरबार में बुलाए जाते। 1909 में यहाँ के एक निवासी सैयद हुसैन बिलग्रामी को महारानी विक्टोरिया के वादे को लागू करने के लिए व्हाइट हॉल में नियुक्त किया गया, जिन्होंने मौले मिंटो सुधार में सक्रिय भूमिका निभाई। नवाब अली यावर जंग बिलग्राम से थे, जो गवर्नर महाराष्ट्र थे। इस परिवार के भाई बंधु आज भी यहाँ रह रहे हैं। जो बिलग्रामी पाकिस्तान, अमेरिका, जर्मनी, इंग्लैंड जाकर बस गए, उन्होंने वहां बिलग्राम स्ट्रीट बसा ली। यहाँ के लोकल मुस्लिम बिलग्रामी उच्च पदों पर आसीन है या रिटायर्ड हो चुके हैं। कहते हैं तानसेन के गुरु बिलग्रामी थे, उनकी कब्र डाक बंगले के बगल में आज भी मौजूद है। ऐसा नहीं है कि ये रवायत अब नहीं रही, हिंदू परिवार के अनेकों बिलग्रामी उच्च पदेन रह रिटायर्ड हो चुके हैं। कपूर परिवार में डॉक्टर महेश नारायण कपूर की सेवाओं को आज भी लोग नहीं भूले हैं।
डॉक्टर रमेश नारायण कपूर विस्कोसिन विश्वविद्यालय में केमिस्ट्री प्रोफेसर थे। इसी फैमिली से नारायण कपूर वैज्ञानिक रहे हैं। यहाँ की एक मशहूर महरोत्रा फैमिली में सात भाइयों में सभी जज, कलेक्टर या सिविल सर्विस में कार्यरत थे। यहीं के रवि टंडन आईआईटी कानपुर से उच्च शिक्षित कैडबरीज इंडिया के डायरेक्टर रह चुके हैं। मेरे पिता अशोक व हर्ष पुस्तकों के रचयिता बिलग्रामी थे। इन दोनों पुस्तकों को हिंदी लेखन में जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार प्राप्त हुआ था। कपूर परिवार से ही आजकल डॉक्टर अजय कपूर ऑस्ट्रेलिया में उच्च पदासीन है। कैम्ब्रिज में प्रोफेसर व अब ऑस्ट्रेलिया में स्वाइनवर्ग विश्वविद्यालय में वाइस चांसलर पद पर रहते सेवाएं दे रहे हैं। अग्रवाल फैमिली से राधाकृष्ण अग्रवाल कभी यूपीएससी के चेयरमैन थे। ऐसे ही अन्य अनेकों लोगों ने बिलग्रामी होने को चरितार्थ किया है। कहते हैं इल्म कभी मरता नहीं बल्कि उसकी खुशबू जन्म जन्मांतर चारों ओर फैलती ही रहती है।